Bettiah railway station पर गले में e-wallet का QR code टांगे शख्स की यह तस्वीर अपने आप में अनूठी है। बता दें कि raju नाम का यह शख्स एक भिखारी है जो बचपन से स्टेशन पर ही रहता है। शुरू से ही वो लोगों से भीख मांगकर अपना भरण पोषण करता आ रहा है। उसके मुताबिक लोग कहते थे नहीं है, इसलिए मैंने बैंक में खाता खुलवाया। अब raju लोगों से छुट्टे पैसे नहीं लेता, बल्कि phone पे पर QR code scan कर भीख के पैसे भेजने को कहता है। इस अजब गजब अंदाज के कारण उसकी खूब चर्चा हो रही है। खुद को lalu का बेटा और pm modi का भक्त बताता है। बसवरिया वार्ड नंबर 30 के रहने वाले प्रभुनाथ प्रसाद का 40 साल का इकलौता बेटा raju प्रसाद 3 दशक से रेलवे स्टेशन समेत अन्य जगहों पर भीख मांगकर अपना जीवन बिता रहा है। मंदबुद्धि होने के कारण raju को पेट पालने का और कोई उपाय भी नहीं दिखा। वह lalu यादव को अपना पापा बोलता है, वहीं खुद को pm modi का भक्त बताता है। देने से मना कर देते हैं, इसलिए लेता हूं डिजिटल पेमेंट QR code से भीख मांगने के निराले अंदाज के कारण raju की पूरे जिले में चर्चा हो रही है। वो स्टेशन और bus stand से बाहर निकल रहे यात्रियों से मदद करने की अपील करता है। उसने बताया कि कई बार लोग यह कहकर सहयोग करने से इनकार कर देते हैं कि उनके पास छुट्टे पैसे नहीं हैं। कई यात्रियों ने कहा कि phone पे आदि e-wallet के जमाने में अब नकद लेकर चलने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। इस कारण जब भीख मांगने में दिक्कत होने लगी तो मैंने बैंक खाता खुलवाया, साथ ही e-wallet भी बना लिए। अब मैं google पे व phone पे आदि के QR code के जरिए भीख मांगता हूं। बैंक खाता खोलने में आई परेशानी। उसने बताया कि बैंक खाता खोलने में भी काफी दिक्कतें हुई थी। जब मैंने बैंक में संपर्क किया तो aadhar कार्ड और pan कार्ड की मांग की गई। aadhar कार्ड तो पहले से था, लेकिन pan कार्ड बनवाना पड़ा। इसके बाद बीते महीने ही betiya के स्टेट बैंक ऑफ india की मुख्य शाखा में खाता खुलवाया। बैंक खाता खुल जाने के बाद e-wallet भी बनवा लिए। lalu भी थे raju के फैन। खुद को lalu प्रसाद का बेटा कहने वाला raju पश्चिम champaran जिले में lalu के सभी कार्यक्रमों में जरूर पहुंचता था। raju बताता है कि lalu यादव भी उसके फैन थे और वो उनका इतना चहेता था कि साल 2005 में lalu प्रसाद यादव के आदेश पर उसे सप्तक्रांति सुपरफास्ट एक्सप्रेस की pantree कार से रोज भोजन मिलता था। यह सिलसिला साल 2015 तक चला। इसके बाद अब वो अपने पैसे से भोजन करता है।